हेलो अस्सलाम वालेकुम everyone and welcome back to my channel Labz Reviews. So आज की जो मेरी वीडियो है वो जेन फार्म्स के बहुत ही फेमस दो मॉइस्चराइज़र्स के बारे में है जो कि आपके सामने पड़े हैं, जिसमें आता है एक dermive ऑयली मॉइस्चराइज़र और एक dermive oily free moisturizer. So ये मुझे दोनों डर्माटोलॉजिस्ट ने रिकमेंड किए थे, सो मैंने ये पहले ही बता दिया ताकि कुछ लोग समझ रहे हों कि ये लेना सेफ़ नहीं है तो उनको आइडिया हो जाए। तो सबसे पहले मैं आपसे dermive oil free moisturizer की बात कर लेती हूँ। तो जिनकी स्किन एक्स्ट्रा ऑयली होती है, जिसको कहते हैं सुपर ऑयली स्किन, जिसमें बहुत ही मसले मसाइल होते हैं, एक्नी होती है और वैसे भी मेकअप नहीं टिकता और सब कुछ, तो ये उनके लिए है। इसमें ये होता है कि आप अगर फेस वॉश करते हो तो उसके बाद आपने ये फ़ौरन अप्लाई करना होता है ताकि ये आपको हाइड्रेट करे। और हाइड्रेट इस तरह ये करेगा कि ये ऑयली नहीं करेगा, ग्रीसी नहीं करेगा, थिंदा थिंदा जिसको कहते हैं आपकी स्किन को बिल्कुल नहीं करेगा। जैसे कि इसके ऊपर लिखा हुआ है non comedogenic, comedo sorry non comedogenic. Comedogenic मतलब नॉन कॉमेडोजेनिक मतलब कि आपके पोर्स में ये फंस के आपके पोर्स नहीं बंद करेगा, जिसकी वजह से एक्नी भी अक्सर हो जाती है। उसके अलावा लाइट वेट है और नॉन ग्रीसी। नॉन ग्रीसी मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ, ये बिल्कुल ऑयली नहीं है। और लाइट वेट ऐसे कि अगर आपने ये अप्लाई किया और एक दफ़ा ये आपकी स्किन में एब्जॉर्ब हो जाए तो आपको बिल्कुल फील भी नहीं होता कि आपने मुंह पे कुछ लगाया हुआ है। वरना अक्सर कुछ मॉइस्चराइजर्स जैसे कि ये वाला मॉइस्चराइजर इतना भी हैवी नहीं है, बट हल्का हल्का फील हो रहा होता है हमारी टाइप स्किन को कि हम हमने लगाया हुआ है, जिनकी ऑयली स्किन होती है। ड्राई स्किन वालों को वो भी नहीं फील होता होगा। तो ये मैंने लिया था। और प्राइस पहले मैं आपको बता देती हूँ, इन दोनों की प्राइस आठ सौ है, eight hundred rupees, eight hundred rupees का ये, एट हंड्रेड रुपीज़ का ये। और ये मैं बहुत देर से यूज़ कर रही हूँ, आप लोग देख सकते हो काफ़ी बड़ी बॉटल है तो काफ़ी ज़्यादा देर यूज़ हो जाती है ये। तो ये रिसेंट प्राइस नहीं है, क्या पता भी कुछ चेंजेस आए हों तो आपको वो भी पता कर लेना। अच्छा जी, दूसरी बात कि इसमें एस पी एफ ट्वेंटी है, जो कि इसका मतलब अगर आप ये लगा के बाहर जाओगे तो ये एज अ सनस्क्रीन भी आपको हेल्प करेगा, आपको अल्ट्रावायलेट रेज से बचाएगा। और उसके अलावा ड्राई स्किन के लिए तो आप ये यूज़ कर ही सकते हो। और इसको अप्लाई करने का तरीका ये है कि आपने पहले फेस वॉश जब करना है और आपने फ़ौरन ये अप्लाई करनी है, ठीक है। मतलब कि मेरी स्किन सुपर ऑयली है तो ऑयली स्किन के लिए मुझे इससे अच्छा मॉइस्चराइज़र नहीं मिला बिल्कुल भी मार्केट में। और मैंने इससे पहले दो चार और यूज़ किए हैं, बट मुझे ये वाला बेस्ट लगा है, बहुत लाइट वेट है। और आप इसको नॉर्मली दिन में लगा लो, आप जितनी दफ़ा फेस वॉश करो आप उतनी दफ़ा अप्लाई कर लो, बिल्कुल ग्रीसी नहीं लगता। तो एक दफ़ा मैं आपको इसका टेक्सचर दिखा देती हूँ कि ये किस तरह के, और उसके बाद मैं आपको इसका भी टेक्सचर दिखाऊंगी क्योंकि दोनों के टेक्सचर में ज़मीन आसमान का फ़र्क है, ठीक है। तो आप लोग देख सकते हो इसका कुछ टेक्सचर ऐसे है। अच्छा आप लोग देखो ये अपनी जगह से हिलेगा नहीं जल्दी के, ठीक है। और जबकि मैं आपको ऑयली दिखाऊंगी, ऑब्वियसली वो थोड़ा ऑयली मॉइस्चराइज़र है तो वो ज़्यादा मॉइस्चराइज करेगा, तो वो अपनी जगह से हिलता है, ठीक है। तो ये आप लोग एक दफ़ा इसका टेक्सचर देख लो, ठीक हो गया। सो, अब मैं आपको दिखाती हूँ कि ऑयली मॉइस्चराइज़र कैसा है। ओके, सो ये है ऑयली डर्मिव का मॉइस्चराइज़र जो कि soft and smoothen and rehydrate your skin, suitable for adults and childrens और रिलीफ इचिंग। अच्छा, मैं ये बात पहले भी बताना भूल गई, ये दोनों जो लोशंस है ये एडल्ट्स और बच्चों को भी लगा सकते हैं, कोई इसका साइड इफेक्ट या कोई मसला मसाइल नहीं है इसके साथ। अच्छा जी, अब कुछ आपको ड्राई स्किन जिनकी होती है तो उनकी एक्सट्रीमली ड्राई स्किन होती है कि उनके बिल्कुल ड्राइनेस के पैचेस बन रहे होते हैं फेस पे, तो ये उनके लिए होता है स्पेशली। और जिसके जिनको एक्जेमा का मसला होता है, और ये भी ऐसी ही एक बीमारी है जिसमें आपकी बहुत स्किन ड्राई और पील और पेनफुल हो जाती है, ठीक। इसमें भी एस पी एफ ट्वेंटी है, ये भी आपको हेल्प आउट करता है, सनस्क्रीन की तरह एक्ट करता है, और उसके अलावा ये लाइट वेट है। अच्छा, अब इसको लगाने का तरीका ये है कि आपने फेस वॉश करके इसको भी फ़ौरन अप्लाई कर लेना है। इसको फ़ौरन अप्लाई करने का पहले हम लोग ऑयली oil free moisturizer इसलिए अप्लाई करते थे कि आपकी स्किन हाइड्रेट हो जाए, तो ऑयली मॉइस्चराइजर इसलिए अप्लाई करना है कि आपकी स्किन हाइड्रेट हो, इस वजह से भी कि जिनकी स्किन ड्राई होगी और वो ये वाला यूज़ करेंगे, ऑब्वियसली अगर वो फेस वॉश करते होंगे तो उनका बिल्कुल जो स्किन का ऑयल है वो क्लियर आउट हो जाता होगा, तो स्किन बिल्कुल ही टाइट सी खिंची खिंची फील होती होगी। तो ऑयली ऑयली मॉइस्चराइजर उनको फ़ौरन अप्लाई करना चाहिए ताकि स्किन अपनी इलास्टिसिटी रखे, क्योंकि अगर आपकी स्किन बहुत ड्राई और खिंची खिंची फील हो तो वो रिंकल्स, झुलरियाँ जल्दी आने का और छाइयाँ जल्दी पड़ने पड़ने का उसमें मसला होता है, रिस्क होता है, ठीक हो गया। अब आप लोग पूछ रहे होंगे मुझे कि मैंने ऑयली वाला और ऑयल फ्री दोनों कैसे यूज़ किए जबकि मेरी सुपर ऑयली स्किन है। तो इसका जवाब ये है कि आ, मेरी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई थी, सॉरी ऑयली थी, बट जब से मैंने आ, मुझे डॉक्टर ने सोप दिया और फेस वॉश दिए मेडिकेटेड, तो उसकी वजह से मेरी स्किन थोड़ी बहुत ज़्यादा ड्राई होने लग गई थी। मतलब कि आ, कभी कभी होता था कि ऑयली हो जाती थी, कभी होता था ड्राई हो जाती थी, कोई एक पैटर्न नहीं था उसका। तो जब मेरी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती थी तो फिर मुझे ये वाला मॉइस्चराइज़र भी इतनी हेल्प आउट नहीं करता था। तो मुझे डॉक्टर ने कहा था कि आपने ये दोनों मॉइस्चराइज़र मिक्स करके यूज़ करने हैं सेम क्वांटिटी में। तो मैं इसका पी साइज़ मतलब कि मटर के दाने जितनी इसकी क्वांटिटी लेती थी और मटर के दाने जितनी इसकी क्वांटिटी लेके उसको मिक्स करके और फिर अप्लाई करती थी, तो वो मेरे लिए बहुत बेस्ट काम हो गया था। सो, मुझे लगता है इससे अच्छे मॉइस्चराइजर्स मार्केट में नहीं है, वो भी मेडिकेटेड आपके पास मॉइस्चराइजर्स हैं और प्राइस एट हंड्रेड पीस पर मॉइस्चराइजर बहुत रीजनेबल है इतनी बड़ी बॉटल के हिसाब से। उसके अलावा मैं आपको इसकी कंसिस्टेंसी और इसका वो भी दिखा देती हूँ टेक्सचर के ये कैसी है, ताकि आपको इसका भी आइडिया हो जाए, जैसा मैंने आपको पहले का दिखाया है। आप लोग देख सकते हो ये मैं अप्लाई करने लगी हूँ। ये खुद ही इसको तो इतना प्रेस करने की, ये देखें ऑयली मॉइस्चराइज़र है तो इसको प्रेस करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ती। ये इतना लिक्विडी कंसिस्टेंसी में होता है कि ये फ़ौरन बाहर आ जाता है। और वो वाला मैंने आपको दिखाया था कि वो थिक होता है, तो इसको इसका बड़ा ध्यान रखना पड़ता है कि एकदम से ज़्यादा ना बाहर आ जाए, वरना ये हो जाता है जो अभी हुआ है। तो होप्स आप लोगों की वीडियो अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी है तो आप लोगों ने क्या करना है, इसको लाइक, कमेंट और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है। टिल देन, अल्लाह हाफिज़।